हेलो मेरे दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? आप सभी का मैं स्वागत करता हूं। सभी विद्यार्थी फटाफट से जुड़ जाइए। खूबसूरत से प्यारे से session में आप सभी का स्वागत है। वीडियो को आप शेयर कर दीजिए अपने दोस्तों तक और स्वागत करता हूं आपका इंडिया की number one study channel wifistudy पर पार्ट ऑफ Unacademy. जैसा कि आपको पता है, आज boat & stream को हम एंड कर देंगे कंप्लीटली और कल से क्या शुरू होने वाला है, एनी गेस? हालांकि आप अगर सुबह नौ बजे क्लास ले रहे हो, तीन बजे क्लास ले रहे हो, फाउंडेशन बैच ले रहे हो, तो आपको सारी एक्टिविटीज का पता होगा कि मेरी क्लासेस कब कब और कहां कहां होती हैं। तो मैं यही चाहूंगा कि आप निश्चिंत होकर बढ़िया पढ़ाई करिए, रेगुलर बेसिस पे कवर करिए चीजों को। कल से हमारा नंबर सिस्टम शुरू हो जाएगा। नंबर सिस्टम, जी हाँ, संख्या पद्धति, एचसीएफ एलसीएम उसके बाद होगा, फिर आपके अगले चैप्टर स्टार्ट होंगे। तो जो चीजें हैं वो चीजें कंटिन्यू आपके चल रही हैं। मैं चाहूंगा कि आप वीडियो को शेयर कर दें अपने दोस्तों तक, प्यारे भाइयों और बहनों तक, जिससे कि वह सभी तक पहुंच जाए। आइए शुरुआत करते हैं अपने आ, आप, आपको अगर मैं बता देना चाहूं, मेरे साथ Unacademy पर आप जुड़ सकते हैं। आप चाहे कोई भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, आप SSC एग्जाम सेक्शन में सब्सक्रिप्शन लेकर आप अपनी हर सब्जेक्ट को कवर अप कर सकते हो। चौबीस का मंथ का सब्सक्रिप्शन लेकर Sahil ten as a code आपको लगाना है। अब जैसे ही Sahil ten as a code आप लगाते हो तो प्रोसीड टू पेपर जाकर आप पेमेंट कर देना। साथ के साथ आपको मैं बता देना चाहता हूं, अभी अगर आप सब्सक्रिप्शन लेते हैं आज तो अट्ठाईस और उनतीस है ना, आज उनतीस है, आज लास्ट डे है उनतीस दिसंबर आपका ऑफर का, ठीक है। तो आपको उनतीस दिसंबर आज लास्ट डे ऑफर का, तो आप सब्सक्रिप्शन लेकर अभी जुड़ जाएं, जिससे कि आप अपना बेनिफिट पूरा उठा सकें। बिगिनर टू एक्सपर्ट बैच आप सभी लोगों के लिए चल रहा है उस फाउंडेशन में, और सभी सब्जेक्ट के बैच चल रहे हैं, ठीक है। सुबह नौ बजे हमारा टाइम एंड वर्क चल रहा है मैथ का टॉपिक वाइज। दो हज़ार उन्नीस और बीस के क्वेश्चंस पर हम आ चुके हैं। उससे पहले हमने बहुत सारे क्वेश्चन किए हैं और हर एक चीज को मैं बहुत अच्छे से क्लियर करता हूं। ये मेरा काम है, पढ़ना आपका काम है, पढ़ाना मेरा काम है, और इसी काम के साथ सिलेक्शन बनेगा। तो सुबह नौ बजे Unacademy पर live class, free live class होती है। आज तीन बजे कैच the math तो होगा ही, लेकिन पांच बजे और आठ बजे मैं ट्रिग्नोमेट्री पढ़ाने वाला हूं। ये ऐसे चैप्टर हैं, जितना पढ़ोगे उतना ज्यादा अच्छी है। तो ये अब पहला पड़ाव आपका है ट्रिग्नोमेट्री का। मेरे साथ आप जुड़िए पांच बजे और आठ बजे Unacademy पर। नीचे कमेंट सेक्शन में लिंक मिल जाएगा, math by Sahil sir Telegram channel पर मिल जाएगा। लेना है तो बिल्कुल आइएगा, पढ़ना तो आपको ही पड़ेगा। आप जितना दूर भागोगे ये उतना ही परेशान करेगा फिर पेपर में, तो पढ़ना तो है। सो, उसके बाद आपका दोपहर में तीन बजे क्या होगा, दोपहर में तीन बजे आपका कैच the math होने वाला है, सीटीएम। तो रेगुलर बेसिस पे करना है। नौ बजे वाली क्लास तो हो गई, अब तीन बजे कैच the math लेना, लिंक कमेंट सेक्शन में। पांच बजे और आठ बजे ट्रिग्नोमेट्री होगा। आज आज की बात है, बस पढ़ना है, एक दिन मेहनत कर लो। सुबह नौ बजे हमारा टॉपिक वाइज पीवाईक्यू, ग्यारह बजे boat & stream खत्म हो जाएगा आज। कल से नंबर सिस्टम शुरू है, तो कल से हमारा नंबर सिस्टम शुरू हो जाएगा boat & stream के बाद में।
ठीक है, मजा आएगा इस चैप्टर में। साढ़े बारह बजे प्रीवियस ईयर पेपर होता है, डेली होता है। दो बजे फाउंडेशन होता है, माफ कीजिएगा, तीन बजे कैच द मैथ होगा। ठीक है, साढ़े बारह बजे ये पेपर फोर्टीन होने वाला है शिफ्ट सेकंड का। मजा आ रहा है यार पेपर करने में, आपको भी आ रहा होगा ऐसी मुझे आशा है। ठीक है, चलिए आइए शुरुआत करते हैं। आज हम बेहतरीन क्वेश्चन करने वाले हैं। जो बच्चा वास्तव में सीखना चाहता है और जो अपने दिमाग में ये रखता है कि यार मैं जो मैं हूं, सर जो है हर चैप्टर के उस एक्सट्रीम को भी टच करवा देते हैं, तो मैं वही काम इस लेक्चर में करने वाला हूं। तो जिसके अंदर पेशेंस है, जो रियल में सीखना चाहता है, वही इन क्वेश्चंस को बनाएगा, और जिनको नहीं आता वो सीखेंगे, क्योंकि आप, मुझे पता है आप नॉर्मल नॉर्मल पढ़कर नहीं सीख सकते इन प्रश्नों को करना। मेरे मेरे बिहाफ पर आपको मैं करवा रहा हूं। तो चलिए शुरुआत करते हैं खूबसूरत से प्रश्नों की। मैं समय भी दूंगा एक बार क्वेश्चन पढ़ने के लिए, आप ट्राई करो तो कर लो, वरना फिर मैं समझा देता हूं। क्वेश्चन टफ नहीं है, अच्छे हैं। दो बिंदु ए और बी एक नदी के किनारे 48 किलोमीटर की दूरी पर स्थित हैं। एक मोटर बोट को ए से बी तक जाकर जल्दी से जल्दी ए तक लौटना है। नदी के प्रवाह की जो चाल है वो 6 किलोमीटर प्रति घंटा है और मोटर बोट की ठहरे जल में न्यूनतम चाल कितनी होनी चाहिए ताकि ए से बी तक जाने और पुनः ए तक लौटने में 6 घंटे से अधिक समय ना लगे। गजब क्वेश्चन है। यानी कि 48 किलोमीटर आप जा रहे हो, धारा की दिशा में आप जाओगे और धारा की विपरीत दिशा में आप लौटोगे। अब कहने का मतलब आपको समझ में आ गया होगा कि जो समय है वो छह घंटे से अधिक ना लगे, या तो छह घंटे लगे या छह घंटे से कम लगे। सही बात है, या तो छह घंटे लगे या छह घंटे से कम लगे, लेकिन उससे अधिक ना लगे। तो मैं इक्वल टू वाली कंडीशन को लेकर चल रहा हूं। नदी प्रवाह की चाल छह दे रखी है, यानी कि जो नदी बह रही है वो छह की रफ्तार से बह रही है। अब सबसे अच्छा तरीका क्या है, ऑप्शन ले लो आप। सबसे अच्छा तरीका है, प्रश्न तो बनते ऐसे ही हैं कि आप ऑप्शन लेके चुनो। ठीक है, चलिए मैं कहता हूं अठारह। अब जैसे ही मैंने अठारह ले लिया, जैसे ही मैंने अठारह ले लिया तो अठारह और चौबीस दूनी अड़तालीस, दो घंटे तो ये आ गए। अठारह में बारह, बारह चौके अड़तालीस, तो बराबर छह हो गया। सेटिस्फाइड है, यस, अब आप कहोगे सर 16, मैं 16 भी चेक करके दिखा देता हूं। आप 48, 16 और 6 22 प्लस 48, 16 में से 6 गया तो 10, तो 4.8 घंटे ये हो गए और 22 दूनी 44 से ज्यादा आएगा, यानी कि आप देख रहे हैं 6.8 आ रहा है। तो आपको अधिक ना लगे वो चाहिए कंडीशन, तो आप 16 नहीं ले सकते हो, ठीक है। चलिए, और आपसे बोला गया है कि न्यूनतम चाल क्या होगी, तो जब 18 सेटिस्फाई हो गया तो 25 और 46 नहीं लोगे आप, अंडरस्टैंड? 25 और 46 क्यों नहीं लोगे? क्योंकि मैं ले भी लूं तो ये बात सही है कि 6 घंटे से कम समय आ जाएगा, I agree with you, but हमें न्यूनतम चाल चाहिए। ऐसे तो मैं फिर इनफाइनाइट में कहीं भी ले सकता हूं, फिर 25 और 46 ही नहीं, मैं कोई भी ले सकता हूं, 6 घंटे से कम सब में आ जाएगा फिर। तो लॉजिक समझ में आया क्वेश्चन का? कैसा लगा प्रश्न? कठिन तो नहीं है ना? लॉजिकल क्वेश्चंस होते हैं ये, ओके। चलिए, बहुत बढ़िया, बहुत अच्छे। सो, बहुत प्यारा प्रश्न है और अच्छे से आपने आंसर भी दिया तो काफी अच्छा लगा। अब ये प्रश्न है, आप एक बार बताइए करके, कोशिश करो, पढ़ो, पहले क्वेश्चन को पढ़ ही लो। अरे सब्जेक्टिव एग्जाम में ये आते हैं क्या यार, कैसी बातें कर रहे हो। हाँ अच्छा क्वेश्चन है ये, आप बना पाओगे। एक देखो, अब बोला क्या जा रहा है, एक नाव धारा की दिशा में बिंदु ए से बी तक यात्रा करने और ए से ए और बी के बीच में सी बिंदु पर ए और बी के बीच में बिंदु सी पर वापस आने में 19 घंटे का समय लेती है। यदि धारा का वेग 4 किलोमीटर प्रति घंटा है और शांत नदी का वेग 14 है तो ए और बी के बीच की दूरी बता दो। Good question. सो बेसिकली आप ये कह सकते हो कि सर ये ए है और ये बी है। ए से बी, ए से बिंदु बी तक यात्रा करने और ए और बिंदु ए और बी के बीच में बिंदु सी पर वापस आने में 19 घंटे का समय लेती है। यहां कहीं बिंदु सी होगा, यानी कि नाव ऐसे जा रही है, धारा की दिशा में जा रही है, ध्यान रखना। ओहो वाह, यहां पहुंच गई। अब यहां पहुंचने के बाद लौटना शुरू, भाई यहां तक तो पहुंची है, फिर यहां से लौटी है और यहां पर आके रुक गई है। आपको कहानी समझ में आ रही है क्या? भाई कहीं सी बिंदु पर स्टॉपेज है, हो गया इसका।
और टोटल 19 घंटे ले रहे हैं यहां से यहां तक जाने में और यहां आने में। इधर जाओगे तो धारा की दिशा होगी, डाउन स्ट्रीम चल रहा होगा मामला, और इस छोटे से पोर्शन के लिए अप स्ट्रीम होगा, ठीक है। तो धारा की दिशा में क्या हो जाएगा स्पीड, चौदह प्लस चार अठारह, और अप स्ट्रीम में स्पीड क्या हो जाएगी, चौदह माइनस चार दस। Any problem my dear student? यहां तक आप में से तकलीफ तो नहीं है? अब ये आपको बोला जा रहा है कि टोटल टाइम 19 आवर्स लग रहे हैं, कहानी खत्म नहीं होती है। यहां आपको लॉजिकल बात करनी पड़ेगी कि ये बीच बोला गया है तो मिड पॉइंट है क्या? यस, अगर बीच में बोला गया है तो इट्स मिड पॉइंट। तो ये अगर डी बिंदु है, डी दूरी है, तो धारा की दिशा में तय करोगे 18 की चाल से, और डी बाई टू दूरी यानी कि आधी 20 हो गया, बराबर टोटल टाइम लग रहा है 19 आवर्स। यहां तक किसी को कोई तकलीफ आई हो तो वो जिक्र कर ले, अगर नहीं आई हो तो टेंशन फ्री होके समझ ले। ये क्लियर है भाई? यार ये 20 कैसे हुआ, यहां तो 10 है, वो डी बाई टू है ना, ये आधी दूरी है ना भाई, आएगा तो कवर तो आधी करेगा लेकिन अप स्ट्रीम में, यानी कि विपरीत दिशा में, ये डाउन स्ट्रीम में पूरी डी दूरी, तो मैंने कुछ नहीं किया, दूरी बटे चाल, दूरी बटे चाल, टोटल टाइम, ओहो 20 और 18 38, डी बराबर 360, और डी की वैल्यू निकल कर आ गई 180, तो आपकी डिस्टेंस निकल कर आ गई 180 किलोमीटर। कैसा लग रहा है डियर? नथिंग डिफरेंट, कुछ भी डिफरेंट नहीं है, बशर्ते कि आप समझें, आपका दिमाग एक्सप्लोर हो रहा है, आप रटा रटाया कुछ नहीं कर रहे हो, आपको पढ़ पढ़ कर करना है, उड़ा दोगे आप। नेक्स्ट, आराम से फोकस रखोगे, मैं अच्छे से क्वेश्चन को पढ़ोगे, सब आएगा, सब आएगा, ये मेरी गारंटी है। और बताओ, अब ये भी अच्छा है। आइए, पी क्यू आर एक समान रूप से बहने वाली एक नदी पर तीन शहर हैं सर, यानी कि एक नदी बह रही है पी क्यू आर, एक समान रूप से बहने वाली एक नदी पर तीन शहर हैं, ये आपके तीन शहर बने हुए हैं, P है, Q है और R है, नदी पर बने हुए हैं। मान लो Q जो है P और R से समान दूरी पर है, ओके, यानी कि अगर ये D है तो ये भी D है और पूरा टू डी है। एक व्यक्ति P से Q तक जाता है और 10 घंटे में वापस आता है, जाने आने में 10 घंटे, और वह 4 घंटे में P से R तक तैर सकता है, और वह 4 घंटे में P से R तक, a person row to P to Q and back in 10 hours and he can row P to R in 4 hours. ओहो, very good, P to R, so D बराबर है, it will take 2 hour and 2 hour for P to R, so 2 hour is there, 8 hour is there आने में, ये जाने में, ये सपोर्ट हो रहा होगा, ये आ, मतलब अपोज कर रहा होगा, ठीक है। तो शांत जल में नद ठीक है, शांत जल में व्यक्ति की गति की तुलना में नदी की गति से करें, शांत जल में व्यक्ति की गति की तुलना नदी की गति से करें। सर करो भाई, चीजें क्लियर है भाई, अंग्रेजी मैंने बोली है, हाँ ऐसी थोड़ी है। यहां तक किसी को कोई इशू है क्या? बोले सर इशू तो नहीं है, बस समझना है कि ये क्या हो रहा है। मैंने कहा भाई देखो दूरी बराबर है, चार डिस्टेंस बराबर क्या होता है, स्पीड इंटू टाइम होता है क्या? यस। आपको क्या निकालना है, चाल का रेशो निकालना है। डिस्टेंस अगर कांस्टेंट है तो जो चाल का रेशो होगा वह टाइम के रेशो का इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है। वी ऑल नो दैट, हम जानते हैं ना सब। अब क्या करोगे, मैं ये कहूंगा कि डी दूरी अगर आप तय कर रहे हो तो वह धारा की दिशा में तय कर रहे हो, आपको दो घंटे लग रहे हैं, तो धारा की दिशा में जो चाल हो गई वह डी बाई टू हो गई, और डी दूरी जो आप तय कर रहे हो वह धारा की विपरीत दिशा में तय कर रहे हो तो आपको आठ घंटे लग रहे हैं। तो v माइनस यू बराबर कितना हो गया, आप ये समझ रहे हो ना, v माइनस यू आ तो गया, आ गया ना, अरे वाह यार। तो सर आप डायरेक्टली क्यों नहीं लगा देते हो वही वाला कि v प्लस you और v माइनस you का जो रेशो है वो आठ अनुपात दो होगा और v और u का जो रेशो है वो पांच बटे तीन होगा, क्योंकि ये चार बटे एक है तो चार प्लस एक पांच और चार माइनस एक तीन। कैसा लगा मेरे मित्रों, मेरे प्यारे विद्यार्थियों? क्या आपने एक खूबसूरत से प्रश्न को यूं सॉल्व कर दिया क्या, चुटकी बजाकर? बोलो हाँ या ना। क्या मैंने आपको कुछ ही चीजें पढ़ाई थ्योरी में और उसके बाद आप कठिन से कठिन प्रश्न को बना पा रहे हो क्या? वाई नॉट, क्यों नहीं बना पाओगे? कॉन्सेप्चुअली आप अगर स्ट्रांग हैं तो आपको कोई नहीं रोक सकता, no one can stop you. ठीक है, समझ में आया ना सर? यही क्यों लगाया ये काम? क्योंकि डिस्टेंस बराबर थी ना, तो मैंने इसी को ही कंसीडर किया, मैंने दिमाग ज्यादा लगाया ही नहीं। ठीक है, वेरी गुड। ये दो कैसे आया बताया ना मैंने, टोटल दस घंटे लग रहे थे आपको और चार घंटे जाने में लग रहे हैं, तो दो घंटे एक साइड आधी दूरी के लगेंगे, तो ये अगर दो घंटे हैं तो ये आठ घंटे, सिंपल है ना, आने जाने के दस थे ना। नेक्स्ट, अगला करिए, तसल्ली से पढ़िएगा और तब जाके करो, नहीं आता है कोई बात नहीं, लेकिन क्वेश्चन तो पढ़ लो। कल से नंबर सिस्टम शुरू होगा, ध्यान रखना, टाइम पर मौजूद रहना क्लास में। ओह बहुत अच्छा क्वेश्चन है। चलिए आ जाइए। नाव ए धारा की दिशा में बिंदु X से Y तक, नाव B द्वारा बिंदु Y से Z तक धारा के प्रतिकूल यात्रा करने में लिए गए समय से तीन घंटे कम समय में यात्रा करती है। नाव ए है धारा की दिशा में X से Y तक, डाउन स्ट्रीम, ठीक है, नाव बी, ये नाव ए की बात कर रहा हूं, नाव बी वाई से जेड तक अपस्ट्रीम में लिए गए समय से तीन घंटे कम समय में यात्रा करती है। यानी कि ये अगर टी समय ले रहा है तो ये टी माइनस थ्री, ये टी है अपस्ट्रीम में, और डाउन स्ट्रीम में ए जो नाव है वो टी माइनस थ्री ले रही है। एक्स और वाई के बीच की दूरी कितनी है, बीस। ये फ्लो डायग्राम का है क्वेश्चन, पहले आप डेटा को कलेक्ट करो वहां से, एक तरीके से निबंध पढ़ते थे ना अपन, फिर कॉम्प्रिहेंशन का वही है। वाई और जेड के बीच की दूरी का आधा है, यानी कि वाई और जेड के बीच की दूरी का आधा है, यानी कि ये कितना हो जाएगा चालीस। शांत जल में बी की गति, ओह ले सब कुछ दे देगा ये, देख लेना एक एक करके। वी है ये, बी का वी, ठीक है। शांत जल में ए की गति धारा के प्रतिकूल बी की गति के बराबर है। शांत जल में ए की गति धारा के प्रतिकूल बी की गति, यानी कि बी वी माइनस यू के बराबर है, ठीक है। शांत जल में नाव ए की गति क्या होगी? आ जाओ भाई, क्वेश्चन समझ में आ गया क्या सबको? क्वेश्चन समझ में आ गया? ये फ्लो डायग्राम जो मैंने पूरा बनाया है ये समझ में आ गया? मुझे तो पूरा समझ में आ रहा है कि वीए जो है ज्यादा कुछ नहीं है, is nothing but ten minus U है। ओहो वाह गजब, क्वेश्चन खत्म हो गया भाई लगभग मेरा। तो कैसे हो गया? टाइम का रिलेशन निकालूंगा, दूरी पता है तो सर देखो 20 किलोमीटर आपकी दूरी है, आप समय ज्यादा ले रहे हो कम ले रहे हो, कम ले रहे हो तो 40 किलोमीटर वाले में लगाओ। 40 किलोमीटर आपकी दूरी है, आपकी स्पीड कितनी है, अपस्ट्रीम है, तो ये क्या होगा 10 माइनस का यू, क्योंकि वी तो शांत जल में थी ना आपकी, ओके, माइनस 20 किलोमीटर आपकी आधी दूरी है, आप डाउन स्ट्रीम में जा रहे हो और तीन घंटे कम समय ले रहे हो, वो मुझे पता है, डाउन स्ट्रीम में जा रहा हूं, लेकिन स्पीड क्या होगी, वी ए प्लस का यू, तो यू से यू कट गया, इससे बढ़िया बात क्या है, और बराबर किसके हो गया, तीन घंटे के, तो पांच घंटे, तो चालीस अपॉन दस माइनस यू बराबर, मैं अब गलत अफोर्ड नहीं कर सकता हूं है ना, पांच अट्ठे चालीस, तो दस माइनस यू बराबर आठ, यू बराबर आ गया दो, तो यू बराबर दो आ गया, तो शांत जल में ए की गति कितनी है, आठ।
कंसंट्रेशन की बहुत ज्यादा आवश्यकता होती है, तो इस वजह से पहले मैंने आपको पूरा ये बता दिया है। अब आपको कोई डाउट है, मेरे को तो यार मजा आता है ऐसे क्वेश्चन कराने में आप लोगों को। मैं तो चाहता हूं कुछ अलग नहीं है, आप ये सोच रहे हो कि अरे मेरे से तो नहीं होगा, इसमें क्या अलग है बताओ? आपकी मन अलग है बस, आप नहीं करना चाहते हो बस, अब करना चाहते हो तो वो बच्चा करके पोड़ देगा इसको। कुछ अलग मेरे को ये बता दो कि सर ये अलग है, इसमें कुछ अलग नहीं है, आप बस मन से ही नहीं करना चाहते हो, वो बात अलग है। फिर फिर तो फिर दिक्कत तो वही है फिर, इसलिए मैथ नहीं आ रही है मेरे को, कुछ लगा ही नहीं, बहुत कंफर्टेबल हूं मैं तो इसमें, और आपसे भी कंफर्टेबिलिटी की उम्मीद करता हूं। कहां दिक्कत आई? पहले फ्लो डायग्राम बनाया, टाइम में शर्त लगा दी, दूरियां पता है, स्पीड का रिलेशन पता है, पुट कर दो बस, करना पड़ेगा। लेकिन नहीं, फिर यही प्रॉब्लम होती है, सर हमें अच्छा पढ़ना है, हमारा मन नहीं करता, लेकिन हम अच्छा करना चाहते हैं पेपर में, लेकिन हमारा मन नहीं करता। लेकिन प्रॉब्लम मन की है, क्वेश्चन में कुछ भी नहीं था, ये ढंग से पढ़ते, कमेंट पर ध्यान ना देते तो हो जाता। लैंग्वेज से ही क्वेश्चन मैंने किया यार, देखो मैं मैं पहले ये कभी क्वेश्चन नहीं बनाता हूं, है ना, पहले ही बता देता हूं, मैं एक एक चीज को आपको पढ़ पढ़ के ही करता हूं यहां पर, और आंसर आ गया ना। हाँ बस अब ये चैप्टर हार्ड बता देंगे कुछ लोग, भाई तुम्हारा फिर मैं कुछ नहीं कर पाऊंगा। मैं कोशिश कर रहा हूं अच्छा सिखाने की, जो सीखना चाहता है वो चुपचाप सीखे, और जो नहीं सीखना चाहता तो फिर मैं कुछ नहीं कर पाऊंगा भाई। मन को कंट्रोल में रख के पढ़ाई पर ध्यान दो। वेल डन। देखिए क्वेश्चन को पढ़ते हैं और डायग्राम से करते हैं, है ना। शांत जल में नाव की गति धारा की गति का पांच गुना है, तो तुरंत ये बता दोगे क्या आप? हाँ, क्या दिक्कत है बताओ। धारा की दिशा में ए से बी तक 1.1 घंटे में जाती है, धारा की दिशा में 6x 1.1 घंटे में जा रही है ए से बी तक, ठीक है। ए और बी के बीच की दूरी इतनी है, ले भाई दूरी भी दे दी, अब क्या करोगे आप बताओ, करना तो आपको ही था। पॉइंट से पॉइंट कट गया, 11 से कट गया 12 बार, एक्स की वैल्यू आ गई दो निकल कर, तो ये 10 है और ये दो है। तो धारा के प्रतिकूल 312 मिनट में कितनी दूरी तय करेगा? धारा के प्रतिकूल यानी कि 8 की रफ्तार से 312 मिनट में, 60 का भाग दे दूं कि घंटे में बदल जाएंगे ना फिर, किलोमीटर में पूछा, ठीक है, काट लीजिए, चार से काट लीजिए पंद्रह बार, चार से काट लीजिए दो बार, तीन से काट लीजिए पांच बार, तीन एकम तीन, तीन चौके बारह, तो दो सौ आठ बटे पांच, दो का गुणा करेंगे चार सौ सोलह, इकतालीस पॉइंट छह, सी forty one point six, easily कर सकते हो। कुछ नहीं है भाई, करने का कमिटमेंट चाहिए तुमसे। तुम्हें देखो, हमेशा से मेरा यही उद्देश्य रहा है कि मैं आप लोगों को खोलना चाहता हूं, खोलना इन द सेंस डर निकालना चाहता हूं। आसान क्वेश्चन भी आपने इसी क्लास में देखे थे, जीरो लेवल भी इसी क्लास में देखा था, धीरे धीरे लेवल बढ़ता गया। अब एंड, आज ये चैप्टर एंड हो रहा है तो आप अच्छा लेवल भी देख रहे हो। यही सिस्टम होता है मैथ सीखने का, स्टक होना पड़ेगा, है ना, मतलब लगना पड़ेगा मन लगाकर मेरे साथ, तब आगे आप बहुत अच्छा लगेगा आपको पढ़कर। अब देखो अगला प्रश्न, मजा नहीं आए तो कहिएगा फिर आप मेरे से, क्वेश्चन को पढ़ लो बस। एक्चुअल में क्या है, कुछ लोगों को इस मेहनत का अंदाज ही नहीं होता है, रियल में बात यह है। तो अगर अंदाज होता ना तो इनकी वैल्यू होती है, नहीं होता है तो नहीं होती है। चलिए, शहर ए से बी तक धारा की दिशा में पांच किलोमीटर प्रति घंटा की गति से बहने वाली धारा की यात्रा है। ओह, city A to B is down stream journey on a stream with flow at a speed five kilometre per hour. Okay, शहर ए से बी तक धारा की जो यू है वो पांच है और डाउन स्ट्रीम में है, ऐसे लिख लेता हूं मैं ना। अब बोला गया है सर नाव पी और क्यू उन दोनों शहरों के बीच एक शटल सेवा चलाते हैं जो 300 किलोमीटर दूर है।
नाव पी और क्यू उन दो शहरों के बीच, मतलब आपस में 300 किलोमीटर इनका गैप है, मतलब डिस्टेंस है। नाव पी जो है वो ए से शुरू करती है, स्थिर पानी में इसका जो रफ्तार रफ्तार है वो 25 है, और क्यू जो है वो बी से उसी समय शुरू करती है, चलो रिलेटिव स्पीड लग जाएगा, है ना, उसकी रफ्तार 15 है। दोनों नावें पहली बार कब मिलेंगी? भाई दूरी 300 है, एक दूसरे की तरफ आ रही है, ये v प्लस you रहेगा और ये v माइनस you रहेगा, दोनों की चालें जुड़ेंगी, u से u कट जाएगा, यानी कि 40 का डायरेक्टली भाग लगा दो, साढ़े सात घंटे बाद मिलेगी। तो पहले प्रश्न का जवाब आपका मिल गया है साढ़े सात घंटे, यानी कि ये आंसर नहीं होगा, ठीक है। हाँ, पहले का तो जवाब मिल गया। सर ऐसा क्यों, 40 ही क्यों आया, धारा की दिशा कहां, धारा की, अरे भाई जो दिमाग लगा लो ना, अगर मैं 25 प्लस 5 भी कर देता हूं तो 30 हो गया, इधर राउंड स्ट्रीम मान लिया, तो इधर अप स्ट्रीम होगा तो 15 माइनस 5 करूंगा तो 10 हो जाएगा, तो भी इन दोनों का योग 40 ही आएगा। क्यों? क्योंकि आपको बता देता हूं कि जब रिलेटिव स्पीड कंसेप्ट लगता है boat & stream में तो धारा की गति खत्म हो जाती है, अपने आप कट जाती है। बहुत अच्छी बात है तो सर, अच्छा कंसेप्ट पता लगा। सेकंड क्वेश्चन, दोनों नावें पहली बार, वे दूसरी बार कब मिलेंगी? ये अच्छा है, आ जाइए, पहला क्लियर हो गया भाई, दूसरी बार कब मिलेंगी? तो ऐसी बात है गुरुजी कि साढ़े सात घंटे में पहली बार मिल रही हैं, पूरा डायग्राम बनेगा बढ़िया तरीके से। अरे यार इसमें क्या है, तुम्हें समझ नहीं आया, तुम पहले रोने लग जाते हो ना, सीखने का तुम दिमाग ही नहीं लगाते हो यार। ये थोड़े से मैं तुमसे खफा हूं इस बात से, तुम बुद्धि लगाओगे ना तो ये कुछ भी नहीं है, तुम रायता बना दोगे इनका। क्लियर? आओ मैं पूरा समझाता हूं। ये ए शहर है, ये बी शहर है, ये नाव पी है, ये नाव क्यू है।
इसकी स्पीड आपकी कितनी थी? 25 है। इसकी स्पीड आपकी कितनी है? 15 है। धारा चल रही है 5 से, तो यू मैं साइड में लिख देता हूं, जो धारा की स्पीड है वो 5 किलोमीटर पर आवर है। हालांकि जब पहली बार जब वो मिले थे तो कोई फर्क नहीं पड़ा था, है ना भाई, पहली बार जब वो मिले थे तो कोई फर्क नहीं पड़ा था, दोनों की चालों का आपने जोड़ा, फर्स्ट टाइम मीटिंग हो गई और बीच में 300 किलोमीटर की दूरी है ना, तो ये भी मैं मेंशन कर देता हूं। अब आप पहले मीटिंग कहां निकाल रहे हो sir? This is the first meeting time और ये ज्यादा चला होगा, तो यहां कहीं वो मिले होंगे, ये फर्स्ट मीटिंग टाइम मतलब मीटिंग पॉइंट है। अगर वो यहां मिल रहे हैं तो क्या मैं ये कह सकता हूं कि ये वाली जो नाव है क्यू वाली, इसको ऐसे क्लैश कर गई जाएगी और जो पी वाली है वो ऐसे जा रही होगी। बोलिए सही बात है ना? पी वाली ऐसे जा रही होगी 25 से और ये 15 से ऐसे पास कर रही होंगी एक दूसरे को। बोले गुड। 25 की रफ्तार से साढ़े सात घंटे में कितना किलोमीटर? साढ़े सात मतलब पंद्रह बटे दो, क्योंकि ये यहां से चल के आया है ना यहां तक, कौन? पी वाला, और क्यू जो है वो 15 की रफ्तार से साढ़े सात घंटे। कोई यहां तक किसी को कोई प्रॉब्लम है तो बोलो। हाँ हाँ कोई प्रॉब्लम नहीं है सर। इसका कोई लॉजिक है क्या? लॉजिक कुछ भी नहीं है, बस दिमाग की बात है, आपके दिमाग में जो परसेप्शन है उसे मैं क्लियर करना चाहता हूं आज ही। ठीक है भाई। अब जब आप यहां से ऐसे जा रहे हो, यहां पहुंचोगे तो नाव क्यू यहां पहुंच गई, सुनना मेरी बात को, है ना सर, नाव यहां क्यू पहुंच चुकी है, कितनी दूरी ट्रेवल करके गई है, रफ्तार 15 है, ठीक है, रफ्तार कितनी है? 15 है भाई। ये दूरी 15 की रफ्तार से तय हुई है। नहीं नहीं 15 की रफ्तार तो नहीं है सर। मैंने कहा क्यों? क्योंकि अगर आप 5 धारा की मान रहे हो तो धारा अपोज कर रही है तो 10 होगी रफ्तार। मैंने कहा ठीक है चलो, ऐसा मैं कह सकता हूं, ऐसा मैं कह सकता हूं ना सर। रॉन्ग, 30 और 10 स्पीड आएगी ना। एग्जैक्टली बात को यही समझना है ना, बात तो यही समझनी है कि गुरुजी अगर आप ये डिस्कशन कर रहे हो कि धारा भी तो बह रही है, यस। अब जब शांत जल की बात है, हम अगर मूव कर रहे हैं तो बात बिल्कुल ओके है, कोई इशू नहीं है यहां पर। लेकिन अगर यहां धारा भी बह रही है तो 15 की जगह जो रफ्तार होगी वो 10 आएगी, क्योंकि धारा अपोज कर रही है। अगर आप ऐसे मान रहे हैं एग्जैक्टली, तो फिर यहां जो फिगर होगा वो लिटिल बिट आपको चेंज दिखेगा।
आई बात समझ में? शांत जल में तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन जब आप यहाँ मूव करोगे तो ये किससे जा रही होगी? 30 से। ऐसा क्यों? क्योंकि अब आप इंडिविजुअली कंसीडर कर रहे हो हर एक नाव को, और इसको आप क्या करोगे? 10। आई बात समझ में? सर पहले कोई फर्क नहीं पड़ा ना उससे, रिलेटिव स्पीड में कोई फर्क नहीं पड़ा था, 40 ही आ रही है अभी भी, अभी भी 40 है, लेकिन यहाँ तक आप में से समस्या तो किसी को नहीं है ना, क्योंकि जब धारा बह रही है तो ये 10 होगा अब, क्योंकि वो 15 से आएगा तो अपोज करेगा ना इस दूरी को तय करने में, वो पूरी रफ्तार से जो आ रहा होगा वो भी 10 ट्रेवलिंग करके आई है, वो भी 10 ट्रेवलिंग करके आ रही है, ओके, और ये भी 30 से जा रही है। मिले हैं हम, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन धारा की दिशा में अब क्या होगा सर? अब स्थिति देखिए, वो यहाँ तक 10 से पहुँच जाएगी, ठीक है, और वो यहाँ तक 30 से पहुँच जाएगी। अब दोनों चलना शुरू करेंगे। पी, पी की रफ्तार कितनी होगी अब, और ये मुड़ गई यहाँ से, क्यू की रफ्तार कितनी होगी? धारा अपने हिसाब से बह रही है। अब मुझे दोनों की रफ्तार बताइए, वही 300 किलोमीटर के बीच की दूरी है, दोनों की रफ्तार बताइए प्लीज। ये वहाँ 30 से पहुँची, यहाँ 10 पे पहुँची, दोनों घूम गए। घूमते ही इसकी जो 15 थी वो 5 जुड़कर 20, और इसकी जो 25 थी वो 5 घटकर 20। भाई इसकी तो 25 ही थी ना ओरिजिनल, अब वो आएगा तो वो अप स्ट्रीम हो जाएगा, चलो आएगा तो वो डाउन स्ट्रीम, रिलेटिव स्पीड वही 40 रही, रिलेटिव स्पीड में चेंज नहीं हुआ। तो सर यहाँ मिलने में सेकंड टाइम मिल रहे हैं अपन अब, सर सेकंड टाइम मिलने में भी कितना समय लगेगा? अभी रुकना, अभी मजा आएगा। सर सेम 300 बटे चालीस, क्योंकि रिलेटिव स्पीड नेवर चेंज, 7.5 घंटे। लेकिन आंसर ये है क्या? नहीं, तो 7.5 घंटे पहले, 7.5 घंटे अब, 15 घंटे तो हो चुके हैं, लेकिन एक समय अभी भी हम छोड़ रहे हैं, एक समय अभी भी हम छोड़ रहे हैं, वो आप बता सकते हैं कौन सा? वो आप बता सकते हैं कौन सा समय हम अभी भी छोड़ रहे हैं? भाई वो तो सेम ही रहना, रिलेटिव स्पीड तो सेम ही रहेगी। एक समय अभी भी हम मिस कर रहे हैं यहाँ पर, कौन सा समय छोड़ दिया मैंने? आ, सर इनका ट्रेवलिंग टाइम यहाँ से यहाँ तक आने का और यहाँ से यहाँ तक आने का, बोले यस। तो 10 की रफ्तार से ये कितना कवर कर लेगा? ये दूरी कितनी थी? 30 इंटू साढ़े सात, है ना। और ये कितनी थी, दस इंटू साढ़े सात, तो ये पिचहत्तर है और ये दो सौ पच्चीस है, और इसको दस की रफ्तार से समय लग गया कितना, और इसको कितना लग जाएगा तीस की रफ्तार से तय करने में, कितना आ रहा है भाई, बाईस पॉइंट पांच, नहीं गड़बड़ है यार ये तो, सही है सही है गड़बड़ है। दो सौ पच्चीस और पचहत्तर तीन सौ तो ठीक है, वो टाइम और रह गया यार, पंद्रह तक तो पहुंच गए है ना, हाँ दो सौ पच्चीस और पचहत्तर तो रह गया, ठीक है। लेकिन अब टाइम जो लगेगा वो कितना होगा, पंद्रह साढ़े सात तो ये रहा, गड़बड़ हो रही है यार, कहाँ चक्कर पड़ गया, हाँ चक्कर कहाँ पड़ रहा है यार, यहां तक तो ठीक है, ओके है, लेकिन ये दूरी तो मैंने निकाल ली, लेकिन इनका टाइम कहां से जोड़ूं, हम्म जाके वापस आने वाला। आपकी क्या राय है? कहीं मैं कुछ यहां तक तो ओके है, यहां तक कोई दिक्कत नहीं है, आप कहां मिस कर रहे हैं, क्या लगता है? हाँ हाँ अरे सही आ रहा है तुम्हारा आंसर तो ठीक है, ट्वेंटी ठीक है। दोबारा मिलने का समय तो साढ़े सात घंटे तो ये, और वो चलकर आए होंगे, वो वाला भी तो आएगा ना। अच्छा केवल ये वाला देखूं तो दो सौ पच्चीस बटे बीस और पचहत्तर बटे बीस, ये तो वही तीन सौ बटे बीस, मामला कहाँ रह गया भाई, क्या गड़बड़ कर दी मैंने, नहीं बैठा, मेरे को समझ में नहीं आ रही क्या हो गया, कहाँ गड़बड़ कर दी है यार। पहली बार तो सही है, दूसरी बार का क्या चक्कर पड़ रहा है? कहीं कोई मिस्टेक पता लग रही है क्या आपको? पता लग रही है? मेरे दिमाग में नहीं आ रही है, लेकिन मैं एक बार और देखता हूं कि सर देखो 22.5 तो ये आ जाएगा आवर, और ढाई घंटे ये हो जाएंगे, 22.5 और ढाई घंटे, ये कितना हो रहा है 25। दोनों नावें पहली बार कब मिलेंगी, वे दूसरी बार कब मिलेंगी? फर्स्ट मीटिंग, कुछ कोई ना कोई तो लिख रहा होगा। फर्स्ट मीटिंग के बाद दोनों जाएंगे तो अलग अलग टाइम पर रीच होंगे, फिर रुका रहेगा, फिर सेम टाइम पर मीटिंग सेकंड। अरे वो तो मैंने बता ही दिया। <laughs> एक बच्चा कह रहा है बेसिक से करो हो जाएगा, रहने दे यार, बेसिक से तो हो रहा है। नहीं नहीं ऑप्शन ओके है, कहीं छोटी सी मिस्टेक हो रही है मेरे से, मेरे को दिख ही नहीं रही है वो, सही बताऊं बात। वहां तक इतनी रामायण कर दी, अब मैं मिटाने का मन नहीं कर रहा इसको, वरना दोबारा करता। ये दूरी है, डिस्टेंस अपन ने ओके कर दी है सब। ये 10 से आ रहा है, ये 30 से जा रहा है, ये 30 से जाएगा तो भी उतनी ही कवर करेगा 7.5 घंटे में। दूरी पता लग गई, टाइम पता लग गया, यहाँ 22.5 घंटे लग रहे हैं वैसे, और वैसे 7.5 घंटे लग रहे थे। 3:1 का गैप है, टाइम मतलब लगभग 3 गुना टाइम लग रहा है, और वहां भी 3 गुने का गैप आ रहा है। चलो एक मिनट रुको, इसको साइड में, इसको सॉल्व करना यार, है ना, मैं भी देखूंगा अभी, अभी तो नहीं आएगा दिमाग में, अगले पे चलते हैं। ऐसे छोड़ दिया करो जब कुछ ना बने तो, हाँ, क्योंकि फिर अगले क्वेश्चंस भी हैम्पर होंगे, फिर पेपर में भी यही है, देख लीजिए। अगला प्रश्न बनाइए आप, कोई दिक्कत तो हुई है अब वो पता नहीं चल रही, लेकिन छोटी सी मिस्टेक है, ज्यादा नहीं है, लेकिन लास्ट तक तो हम पहुंच ही गए थे। ओ हो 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 हो, right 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 right. Hmm, boat B तो पूरा जाएगा ही नहीं। एग्जैक्टली, गुड गुड पॉइंट। क्या बोला? आ, उसने तो ढाई घंटे में कवर कर लिया। सुन रहे हो? आंसर आ गया भाई, बीस घंटे आंसर आएगा। बाईस पॉइंट पांच माइनस ढाई घंटे, बीस घंटे आंसर आ गया। ये सब नहीं करना है, डायरेक्ट आ गया। कारण क्या है मैं बताता हूं। कारण इतना सा है कि वो तो ढाई घंटे में पहुंच रहा है, वो तो चालू कर देगा, ढाई घंटे बाद तुरंत लौट जाएगा, और उसको बाईस पॉइंट पांच घंटे लग रहे हैं। अब वो एक दूसरे को ऐसे नहीं मिलेगा, ऐसे नहीं मिलने वाला वो एक दूसरे को, वो सेम डायरेक्शन में मिलेंगे एक दूसरे को। वो सेम डायरेक्शन में मिलेंगे क्योंकि वो ढाई घंटे में पहुंच के लौट रहा होगा और वो जा रहा होगा, तो इसकी रफ्तार अभी भी दस होगी। मेरी बात अब समझ में आ रही है आपको? मैं दोबारा से एक्सप्लेन कर देता हूं। ये है बात, बहुत बढ़िया यार, बहुत अच्छे। इसलिए कहते हैं स्टूडेंट स्टूडेंट है वास्तव में। यहां मैं ये कहता हूं कि ये बीस से लौट रहा होगा और वो ढाई घंटे बाद, क्योंकि ढाई घंटे बाद वो कितना ट्रेवल किया होगा, बस वो थोड़ा सा चला होगा यार, पच्चीस या पचहत्तर चला है बस। हाँ, यानी कि यहां मैं देखूं पचहत्तर और पचहत्तर डेढ़ सौ, यहां से पचहत्तर ही तो चला है क्योंकि दस की रफ्तार है ढाई घंटे में। यहां से चलने के बाद दस की रफ्तार है, कितना चला है यार, पचहत्तर में कहां चला है, पचहत्तर तो ये था, ढाई घंटे चल के गया है, दस की रफ्तार से वो आया था, ठीक है, साढ़े सात घंटे में मिल लिए, ठीक है। अभी ये मूव किया था ना, कहां से किया था, क्यों किया था, ढाई घंटे में वो पच्चीस चलेगा बस, सौ, वाह। और ये रफ्तार दस है, ये रफ्तार बीस है, तो रिलेटिव स्पीड आ गई दस, सौ बटे दस, दस घंटे। आंसर आ गया, आंसर आ गया दस घंटे। दस घंटे तो मिल गए, अब तो मिल लिए, अब तो खुश हो जाओ। बोले यस। तो सर टोटल टाइम कितना लगेगा दूसरी मीटिंग में? सेकंड मीटिंग टाइम, साढ़े सात घंटे पहली वाला वो भी काउंट होगा पूरा, ढाई घंटे वो ट्रेवलिंग इधर उधर, और दस घंटे वो। वाह मजा आया ना। ये ऐसा है कि मतलब कोई इसरो ने कोई चांद पे लैंड कर दिया हो, वो वाली फीलिंग आ सकती है आप लोगों को भी, साइंटिस्ट वाली। उस बच्चे बच्चे को छोड़ो आप। दस क्यों होगी पांच, अरे पांच क्यों होगी, पांच तो पहले से ही है ना, बात नहीं समझ रहे हो। ये तो इधर से इधर ही जा रहा है, वो तो वो उधर बीस से लौट रहा होगा अब, क्योंकि पच्चीस थी ना उसकी ओरिजिनल, तो तो पांच घटेगी तो बीस ही तो होगी। नेक्स्ट करिए भाई, मजा आया, अच्छा लगता है यार। इस क्वेश्चन को भी करते हैं, ऐसा ही है भी। ये बच्चा कह रहा है स्किप ही कर देंगे अच्छा रहेगा। अरे भाई भैंस के आगे बीन बजाई और भैंस को, को मतलब ही नहीं है, उसको ये लग रहा है कि सानी आ रही है बस, सानिया नहीं सानी ना, भैंस के फूड को बोलते हैं। नेक्स्ट, राम स्थान ए से बी तक बारह किलोमीटर की गति एक समान चाल से साइकिल चलाते हुए जाता है, फिर साइकिल चलाते हुए स्थान ए तक वापस आ जाता है। उसका दोस्त गोपी स्थान ए से बी तक नाव से यात्रा करता है और स्थान ए पर वापस आता है, जहां उसकी शांत जल में चाल दस किलोमीटर प्रति घंटा है और नदी का प्रवाह चार किलोमीटर है, तो स्थान ए पर पहले कौन वापस आएगा? थियोरेटिकल, कौन वापस आएगा बताओ। चलिए आओ, राम स्थान ए से बी तक बारह किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से साइकिल चलाते हुए जाता है। Ram is going from cycle, फिर साइकिल चलाते हुए ए तक वापस आता है, जा रहा है और फिर आ भी रहा है। उसका दोस्त गोपी स्थान ए से, ओ ये साइकिल से है और गोपी है, ये राम तो है वो साइकिल से है और गोपी जो है वो नाव से है। अब नाव है तो धारा भी होगी, नाव सड़क पे तो चलती नहीं है, समझ रहे हो? ठीक है, वो भी जाता है भाई, गोपी भी ए से बी तक जाता है और ए पर वापस आता है। शांत जल में ना, नाव की स्पीड दस किलोमीटर प्रति घंटा है और धारा की है चार, तो वही है, एक तरफ चौदह होगा, एक तरफ कितना होगा, छह। तो स्थान ए पर पहले कौन वापस आएगा? और ए से बी तक बारह किलोमीटर की, तो समान चाल है, बारह से आ रहा है, बारह से जा रहा है। कॉमन सेंस वाली बात है दोस्त। कैसे कॉमन सेंस वाली बात है? मान लो ऐसी दूरी मान लो कुछ जो चौदह से भी कटे, छह से भी कटे और बारह से भी कटे, चौदह छह और बारह चौरासी मान लो, तो एट्टी फोर किलोमीटर मान ली दूरी है, तो टाइम कितना लगेगा इसको? बारह सत्ते चौदह घंटे, सात घंटे जाने में और सात घंटे आने में। नाव द्वारा चौरासी किलोमीटर धारा की दिशा में जाओगे तो चौदह की स्पीड रहेगी, चौरासी किलोमीटर धारा की विपरीत दिशा में जाओगे छह की, तो चौदह छह की चौरासी और और चौदह, यहां लग रहे हैं बीस घंटे, तो चौदह घंटे वाला पहले पहुंचेगा ना। खुल रहा है क्या? ये खुल रहा है? मजा आता है यार, मतलब मैं सच बता रहा हूं कि जो आप सीख रहे हो वो कोई नहीं सीख रहा है, ये आप भी जानते हो, और जो नहीं सीख रहा है वो फिर एक्सप्लोर नहीं कर सकता। बात पता है, ज्ञान कम भी ले लोगे तो ज्ञान कम ही रहेगा, और जितना बढ़ता जाएगा सेटिस्फेक्शन लेवल बढ़ता जाता है। बस। नेक्स्ट, नाव ए द्वारा ऊर्ध्व प्रवाह में 80 किलोमीटर की दूरी एवं अनुप्रवाह में 80 किलोमीटर की दूरी तय करने में लगे समय का अंतर एक घंटा है। हो गया काम। ऊर्ध्व प्रवाह में x जो आपको पहले से, y जो दे रखा है वो चार दे रखा है, x जो दे रखा है वो पांच दे रखा है, पहले से ही दे रखा है भाई, पहले से ही है। सो 80 किलोमीटर की दूरी है, दोनों की चालों का गुणनफल, दोनों की चालों का अंतर और टाइम डिफरेंस।
आप देखोगे कि x बराबर कितना आ रहा है, चार आ रहा है, तो ये सोलह हो गया और ये हो गया बीस, तो v प्लस you बराबर बीस है, v माइनस you बराबर सोलह है। नाव ए की बात की जा रही है, अनुप्रवाह में दो घंटे में कितनी दूरी तय करेगा, चालीस किलोमीटर। अनुप्रवाह में तो पता ही है ना। मजा आ रहा है, कठिन लग रहा है क्या कुछ? जब आप वहां पहुंच चुके हो तो, तो कठिन कठिन नहीं लगता भाई, अच्छा लगता है। आइए करिए। मेरे को ये सबसे प्यारा चैप्टर लगता है क्योंकि इसमें लगता है दिमाग, बच्चे का सेटिस्फेक्शन लेवल पता लगता है कि वो कितना सीखना चाह रहा है, और फिर वो अनुभूति तो अलग ही है ही, आप जानते हैं, परम आनंद की। आइए, एक नाव अनुप्रवाह में एक निश्चित दूरी तय करने में छह घंटे का समय लेती है अनुप्रवाह में, ऊर्ध्व प्रवाह में वही निश्चित दूरी पांच घंटे। कहानी खत्म, दो सेकंड का बात है, छह बटे पांच कर दिया, दूरी बराबर है ना, तो v और u का रेशो आ गया ग्यारह बटे एक। ऊर्ध्व प्रवाह में तय की गई दूरी अनुप्रवाह में तय की गई दूरी की, अरे यार माफी, लेकिन सब्र करूंगा मैं और मैं ज्यादा पेशेंस के साथ काम करूंगा। आप दूरी देखना, आप ऊर्ध्व प्रवाह में तय की गई दूरी अनुप्रवाह में तय की गई दूरी की आधी है, तो v माइनस यू पांच घंटे लग रहे हैं, छह घंटे लग रहे हैं। अब डिवाइड कर लो बस, तो d से d तो कट गया, एक बटे दो v minus u, v plus u पांच बटे छह, दो से काटा तीन बार, अब आ गया ना पांच बटे तीन। अब v और u का रेशो निकालोगे तो आठ बटे दो यानी कि चार बटे एक। धारा की चाल दे रखी है, शांत जल में नाव की चाल बता दो, सोलह, सिक्सटीन आ जाएगा। चीजें बहुत प्यारी हैं, आप, आप सिस्टम को समझ में आ रहा है ना आपको, तो बस खेल रहे हो आप। अगला प्रश्न, ये दोनों प्रश्न आपको होमवर्क में करने हैं और नीचे कमेंट सेक्शन में आंसर देने हैं, और मैं उम्मीद यही करूंगा कि आप सही आंसर देंगे। ट्राई जरूर करना, आपको खुद को फील आएगा यार कि कुछ किया है आपने।
चलिए, तो कैसा लगा ये चैप्टर? पूरा ये चैप्टर खत्म हो चुका है। कल से नंबर सिस्टम की शुरुआत करेंगे। साढ़े बारह बजे अभी हमारा पेपर होता है डेली, तीन बजे कैच द मैथ होता है। रेगुलर बने रहो यार, कुछ भी कुछ भी चेंज होने के लिए आपको मेहनत करनी है और वो चेंज होगा। सुबह नौ बजे टॉपिक वाइज मॉक टेस्ट करा रहा हूं, सभी बच्चे देते हैं, बड़ा मजा आता है इसमें, टाइम एंड वर्क। आज शाम को पांच बजे और आठ बजे ट्रिग्नोमेट्री पढ़ाऊंगा Unacademy पर। Link comment section, Telegram math by Sahil sir दोनों पर मिल जाएगा। नौ बजे टॉपिक वाइज पीवाईक्यू, ग्यारह बजे टारगेट द मैथ, साढ़े बारह बजे प्रीवियस ईयर पेपर, दो बजे फाउंडेशन और तीन बजे कैच द मैथ। रेगुलर लेते रहिए, उड़ाते रहिए, सीखते रहिए, मजे से पढ़िए और कुछ नहीं। बिगनर टू एक्सपर्ट बैच है, फाउंडेशन बैच कंप्लीट सिलेबस में करा रहा हूं, हर एक चीज SSC एग्जाम में मिलेगा आपको। गेट सब्सक्रिप्शन पर जाओ, SSC एग्जाम सब्सक्रिप्शन में जाकर साहिल टेन एज ए कोड लगाकर आपको जुड़ना है। दिसंबर का ऑफर जो चल रहा है वो आज लास्ट है, दिसंबर जो ऑफर है वो आज लास्ट है, आपको जुड़ना है तो जुड़ जाना, ठीक है। हाँ, साहिल टेन कोड लगाकर आपको जुड़ना है। चौबीस महीने का सब्सक्रिप्शन लीजिए, Sahil ten as a code लगाकर किसी भी कैटेगरी में जुड़ते हो तो डिस्काउंट मिलेगा Unacademy पर। Ask a doubt, raise hand, सारे फीचर्स आपको मिलते हैं। Report and win, opportunity for the learner, report any inappropriate content in this video, be the first one report particular issue to claim your prize, ठीक है। Thank you so much, thank you for watching, और अपना ध्यान रखें, पढ़ाई करते रहें, ऐसा कंटेंट नहीं मिलेगा, है ना, पढ़ाई करो। Take care, love you all. Like जरूर कर दीजिएगा session को, जिन्होंने नहीं किया है वो करें, और वीडियो को शेयर करें अपने दोस्तों तक जहां वो भी पढ़ पाए। और मिलते हैं साढ़े बारह, फिर तीन बजे कैचना मैं, पाँच बजे और आठ बजे ट्रिग्नोमेट्री। Okay, bye.